स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल board Solution पे। आज के इस वीडियो में हम कक्षा बारहवीं भौतिक शास्त्र के असाइनमेंट नंबर फोर यानी नवंबर माह के सभी असाइनमेंट के प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। इसके पहले कक्षा बारहवीं के आपके बाकी विषयों के असाइनमेंट के आंसर्स भी चैनल पे अपलोड है। प्लेलिस्ट में जाकर भी आप वीडियोस को देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, वहाँ से जाकर भी आप वीडियोस को देख सकते हैं। कक्षा बारहवीं की हिंदी और अंग्रेजी के असाइनमेंट को जरूर से कंप्लीट कर लीजिए, उन सभी के आपको आंसर्स डिस्क्रिप्शन के लिंक में भी मिल जाएंगे, ठीक है, वहाँ से वीडियोस को आप देख सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं 12th Physics के असाइनमेंट के, किस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। और सबसे पहले चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको Cg board के जितने भी यहाँ पर असाइनमेंट के आंसर्स है वो सभी अच्छे से मिल सके। इसके अलावा वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्सों के साथ में, जिससे उनको भी हेल्प मिल सके और वो भी अपने असाइनमेंट के आंसर्स को अच्छे से कंप्लीट कर सके। यदि आप पीडीएफ Download करना चाहते हो क्लास ट्वेल्थ के असाइनमेंट के सॉल्यूशन की, तो सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, गूगल पे सर्च करना है W W dot board जानकारी डॉट कॉम, ठीक है, जहां पर आपको क्लास ट्वेल्थ के सभी विषयों के असाइनमेंट के आंसर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। कुछ पीडीएफ यदि फिलहाल अपडेट नहीं है तो उसकी लिंक जल्द ही अपडेट कर दी जाएंगी वहां पर यदि, तो आपको सबसे पहले विजिट करना है जिससे कि आपको पीडीएफ मिल जाए या फिर अपडेट हो जाती है तो आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा के श्रेणी परिपथ में एक प्रेरकत्व संधारित्र और प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर क्रमशः 23 वोल्ट, 8 वोल्ट, 20 वोल्ट प्राप्त हुए। ज्ञात करना है आपको एक तो परिणामी विभवांतर, दूसरा परिणामी विभवांतर तथा परिपथ धारा के बीच कलांतर क्या होगा वो, तीसरा प्रतिबाधा आरेख क्या होगा वो, और चौथा परिपथ के लिए डब्ल्यू टी के साथ वी और आई में परिवर्तन दर्शाने वाला ग्राफ बनाना है, जहां पर एक्स सी क्या हो, बड़ा हो एक्स एल से, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं सभी एक एक अंक के क्वेश्चन है इनमें। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर देखेंगे। चलिए तो सबसे पहले हम देखेंगे और जो फर्स्ट है, जहाँ पर आपको वी आर बराबर दिया गया है और यहाँ पर कितने कितने वोल्ट दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले परिणामी विभवांतर हम निकालेंगे, यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये यहाँ पर आप वी एल लिख देंगे, ठीक है। तो V R is equal to बीस वोल्ट और V L is equal to तेईस वोल्ट है ना, और वी सी आठ वोल्ट है। तो परिणामी विभवांतर का फॉर्मूला होता है वी बराबर इसे अंडर रूट वी आर का square plus V L minus V C का होल स्क्वायर, है ना। अंडर रूट में होता है, हम मान रख देंगे बीस, इसका मान रख देंगे वी आर का, उसके बाद तेईस और यहाँ पर आठ है, ठीक है। तो वोल्ट है तो इसे
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ्स का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर Doubt हर क्वेश्चंस का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस आपके फोन में Doubtnut का 8400400400 WhatsApp नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका Doubt है वो सवाल की आपको बस photo खींचनी है, उसे crop करना है और पांच second में आपको उसका Video Solution मिल जाएगा। Class सिक्स से twelfth, IIT-JEE mains, advance, NEET, CBSE board और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देरी किस बात की, अभी जाइए 8400400400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी Doubts को out कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
और यहाँ पर आठ है, ठीक है। तो वोल्ट है तो सेम ही हो जाएगा, कोई यहाँ पर हमें नहीं है। तेईस ऋण आठ हो जाएगा, होल स्क्वायर हम लिख देंगे क्योंकि कोष्टक के अंदर है ना। उसके बाद हम बीस का वर्ग जानते हैं, चार सौ होता है, फोर हंड्रेड, और तेईस में से अठारह गए तो पंद्रह बचता है और पंद्रह का स्क्वायर पूरे में अंडर रूट है, ठीक है, पूरे में बना के चलिए। अब पंद्रह का वर्ग कितना होता है, दो सौ पच्चीस होता है, चार सौ में दो सौ पच्चीस को जोड़ोगे छः सौ पच्चीस होगा, और छः सौ पच्चीस किसका वर्ग मूल होता है, यहाँ पर किसका वर्ग होता है, तो पच्चीस का, ठीक है, तो पच्चीस वोल्ट आपका राइट आंसर आ जाएगा, है ना। ये यानी परिणामी विभवांतर आपका आ जाएगा, जो हम निकाल रहे थे परिणामी विभवांतर कितना निकला, पच्चीस वोल्ट। दूसरा हमें कलांतर निकालने के लिए कहा गया था, किस किस के बीच, परिणामी विभवांतर जो हमारा निकला है उसके अलावा परिपथ धारा के बीच, यानी कलांतर को हम फाई से दर्शाते हैं, इसका संकेत क्या होता है, फाई। तो टेन फाई बराबर इसे कितना होगा, V L minus V C upon V R बराबर कितना, वी एल और वी सी के मैंने यहाँ पर आपको मान बता दिए कितना, तेईस ऋण आठ हो जाएगा और वी आर का मान बीस दिया है, तो पंद्रह बटे बीस मतलब कितना, तीन बटे चार आया। तो टेन फाइव बराबर तीन बटे चार, यदि केवल हम फाइव का मान निकालें क्योंकि हमें केवल कलांतर ज्ञात करना है, तो फाइव बराबर टेन इनवर्स तीन बटे चार, ठीक है। ये हमारा जो है कलांतर कुछ इस प्रकार से निकला, कितना, टेन इनवर्स तीन बटे चार फाइव बराबर से है। हमें आरेख बनाने के लिए भी कहा गया है, तो प्रतिबाधा आरेख हम किस प्रकार से बनाएंगे, एक्सएल हो जाएगा यहाँ पर सबसे पहले, और ये एक्स सी हो जाएगा, यहाँ पर दिशाएं दिखाना हमें किस प्रकार से धारा की है। ये प्रतिबाधा है, जेड प्रतिबाधा यहाँ पर है, यहाँ पर बिंदु आर है, और ये धारा की जो है इस प्रकार से हमें दिख रहा है ना, ये कुछ इस प्रकार से एक चौकोर बन रहा है, तो ये परिपथ के लिए यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है, प्रतिबाधा आर एक बन जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीसरे में। उसके बाद हम देखते हैं जो चौथा है, इसमें हमें थोड़ा सा डायग्राम बनाना है। परिपथ के लिए डब्ल्यू टी के साथ वी और आई में परिवर्तन दर्शाने वाला ग्राफ बनाना, जहां पर एक्स सी ग्रेटर देन होना चाहिए एक्स एल से, ठीक है, ऐसा हमें कहा गया है। तो देखिए ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनेगा, तो यहाँ पर आपका ग्राफ तैयार होगा, यहाँ फाई दिख रहा है आपको, फाई कौन बन रहा है, ये डब्ल्यू टी है, इसके अलावा ये धारा के लिए आई है और ये वी के लिए, ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर दर्शाया गया। तो वी और आई के लिए हम यहाँ पर दर्शा रहे हैं, तो कुछ इस प्रकार से आप ग्राफ को तैयार करोगे, है ना। तो ये जो आरेख आप देख रहे हैं, ये जो कलांतर इसके अंतर्गत आ रहा है, ये आरेख के ही कारण है ना। यहाँ डब्ल्यू टी दर्शाया गया है, ये डब्ल्यू टी वन है, और यहाँ पर जो कटिंग, यहाँ पर जो उनके बिंदु मिल रहे हैं उसको भी दर्शाया गया, फर्स्ट है और ये सेकंड है। तो यहाँ पर दो बार जो है इस प्रकार से परिवर्तन इसमें आ रहा है। ये आप कुछ इस प्रकार से चित्र को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। इसके बाद हम प्रश्न क्रमांक दो देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है, स्नेल का नियम लिखिए। पीले प्रकाश के लिए प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक रूट टू है और प्रिज्म कोण साठ डिग्री है। तो न्यूनतम विचलन की स्थिति में आपको न्यूनतम विचलन कोण, आपतन कोण और अपवर्तन कोण, ये तीनों चीजों को ज्ञात करना है, ठीक है। चलिए इसका देखेंगे हम सॉल्यूशन। सबसे पहले हम स्नेल का नियम लिखेंगे, क्या होता है। तो स्नेल के नियम में यहाँ पर आप सबसे पहले क्या लिखोगे, किन्हीं दो माध्यम और प्रकाश के किसी विशेष वर्ण यानी रंग के लिए आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है, अर्थात कितना, sine I upon sine R बराबर कितना होगा, एक नियतांक। तो ये हो जाएगा स्नेल का नियम, ठीक है, जो आपको पहले लिखने के लिए कहा गया क्वेश्चन नंबर सेकंड के आंसर में।
चलिए आगे और लिखेंगे हम तो यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, ए का मान दिया गया साठ डिग्री, म्यू का मान दिया गया रूट टू, तो हम म्यू का फॉर्मूला यहाँ पर लिख देंगे साइन डेल एम है, ठीक है, क्या है, del M plus A upon two, ठीक है, ये पूरा भी लिख सकते हो या सिंगल में यहाँ पर डेल एम अपॉन टू होता है तो डेल एम अपॉन टू भी लिख सकते हो, है ना। इसके बाद अपॉन में साइन ए बाय टू हो जाएगा। अब हमें म्यू का मान पता है कितना होता है, रूट टू, तो हमने म्यू की जगह पे रूट टू लिख दिया। ए का मान भी हमें पता है साठ डिग्री, तो हमने इसे ए की जगह पे भी साठ रख दिया, है ना। इसको आगे सॉल्व करते चले गए तो sine del M upon two plus sixty और यहाँ पर साइन थर्टी हो जाएगा, है ना। तो root two into sine thirty is equal to sine del M upon two plus sixty इतना हो जाएगा। इसके बाद हम इसका मान निकालेंगे बहुत आसानी से। रूट टू है, साइन थर्टी का मान वन बाय टू होता है, वन अपॉन रूट टू यहाँ पर आ जाएगा, मतलब कितना साइन फोर्टी फाइव हो जाएगा। और साइन यहाँ पर कितना, ये जो हमारे इक्वेशन है ये कुछ इस प्रकार से बनेगी, है ना। तो del M plus sixty upon two is equal to forty five और डेल एम प्लस सिक्सटी मतलब इधर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा नाइन्टी, क्योंकि फोर्टी फाइव में टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी हो जाएगा। तो न्यूनतम विचलन कोण किधर निकल जाएगा हमारा, नाइन्टी में से हम सिक्सटी को माइनस कर देंगे थर्टी आ जाएगा, राइट आंसर थर्टी। दूसरा हमें क्या करना है, आपतन कोण। तो आपतन कोण यानी कि आई, तो आई बराबर से A plus del M upon two मतलब साठ प्लस तीस करेंगे कितना, नब्बे बटे दो मतलब पैंतालीस। तो आई का मान, अपवर्तन कोण का मान तीस डिग्री आता है, ए बटे टू मतलब साठ बटे दो यानी तीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं क्या है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रकाशिक यंत्र की विभेदन क्षमता को समझाइए, दूरदर्शी की विभेदन क्षमता कैसे बढ़ा सकते हैं, ठीक है, ये भी पूछा गया है। और यहाँ पर एक क्वेश्चन यहाँ से बन रहा है, एक तारे से 6000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश आ रहा है, यानी लैम्डा का मान है ये। किसी दूरदर्शी के विभेदन की सीमा क्या होंगी यदि उसके अभिदर्शक का व्यास 240 सेंटीमीटर है, ठीक है। इतना क्वेश्चन आपको पूरा पूरा पूछा गया, एक अंक के लिए विभेदन क्षमता है, फिर कैसे बढ़ा सकते हैं वो एक अंक के लिए है, फिर दो अंक का ये जो क्वेश्चन है ये मतलब कुल मिलाकर आपको चार अंक का प्रश्न पूछा गया। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं फटाफट से। तो दूरदर्शन की विभेदन विभेदन क्षमता क्या होती है, किसी प्रकाशिक यंत्र द्वारा दो समीपवर्ती वस्तुओं के प्रतिबिंबों को अलग अलग करने की क्षमता विभेदन क्षमता कहलाती है। ये तो बात होगी विभेदन क्षमता के लिए एक अंक के लिए। अब इसको कैसे बढ़ाया जा सकता है दूरदर्शी की विभेदन क्षमता, चलिए वो देख लेते हैं। तो किसी भी दूरदर्शी की विभेदन क्षमता को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसका फॉर्मूला होता है D upon one point two two lambda, ठीक है, ये होता है। तो जहां लैम्डा क्या है, प्रयुक्त प्रकाश की तरंग दैर्ध्य और डी अभिदर्शक लेंस के द्वारक का व्यास है। विभेदन क्षमता हमें बढ़ाना है दूरदर्शी के लिए, तो उसके लिए हमें किसका मान, ये इस डी का मान भी बढ़ाना चाहिए तथा लैम्डा का मान क्या करना चाहिए, घटाना चाहिए, जिससे क्या हो यहाँ पर इसकी क्षमता बढ़े। यानी दूरदर्शी की विभेदन क्षमता बढ़ाना हो तो आपको उसके लिए डी का मान जितना ज़्यादा रहेगा उतना ज़्यादा आपका बढ़ेगा, क्योंकि इसके अनुक्रमानुपाती होती है इस कारण, ठीक है।
तो आप केवल इसमें इतना लिख सकते हैं दूरदर्शी की विभेदन क्षमता बढ़ाने के लिए, है ना। आपको बाकी कुछ यहाँ पर फॉर्मूले से ये यूज़ नहीं करना है, ठीक है। जितना मैंने आपको बताया केवल इतना इसमें दूरदर्शी की विभेदन क्षमता बढ़ाने के लिए लिख सकते हैं कि डी का मान बढ़ेगा, ये फॉर्मूला लिखेंगे पहले, फिर इतना दो लाइन आप यहाँ पे लिख देंगे, आपका आंसर पूरा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। तो इसी में दो अंक के लिए एक प्रश्न पूछा है, अभिदर्शक के व्यास यानी डी दिया है 240 सेंटीमीटर, है ना। प्रकाश का तरंग दैर्ध्य लैम्डा का मान दिया गया है छह हजार एंगस्ट्रॉम, ठीक है, एक जीरो और लगा लीजिएगा यहाँ पर, तो छह हजार गुणित दस की घात ऋण आठ सेंटीमीटर, ये हम इसको यदि छह हजार एंगस्ट्रॉम में इसको इस प्रकार से लिखे तो ये हो जाएगा, ठीक है। एंगस्ट्रॉम है, सेंटीमीटर में हम इसको कन्वर्ट कर देते हैं, आप भी करके देख सकते हैं, यही आएगा। फिर छः गुणित दस की घात ऋण पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा, क्योंकि जो यहाँ पर हमने छः की घात क्या करेंगे इसको छः गुणित दस की घात तीन भी लिख सकते हैं, क्योंकि दस की घात तीन मतलब छः में हम तीन जीरो यहाँ पर लगा देंगे तो तीन जीरो के हिसाब से दस की घात तीन होंगी। तो ऋण तीन और ऋण आठ तो बचेगा कितना, केवल ऋण पाँच, क्योंकि गुणा में घातें यहाँ पर जुड़ती है, तो उसके इस प्रकार से क्योंकि पहला वाला बड़ी संख्या का चिन्ह ऋण है तो घटेगी, है ना, तो ऋण पाँच हो जाएगी घात, इसके यहाँ पर आपका मान हो जाएगा प्रकाश की तरंग दैर्ध्य लैम्डा का। अब विभेदन की सीमा भी हमने इसका फॉर्मूला देखा, उसका हमने दूरदर्शी के लिए देखा है ना, one point two two lambda upon D हो जाएगा। तो यहाँ से बस मान रख देंगे हम, जो जो हमने मान निकाले, हमने छः गुणे दस के ऋण पाँच तरंग दैर्ध्य का लैम्डा का मान है, ये हमें दिया गया है, और डी का मान डायप्टर का मान 240 व्यास दिया गया है, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा तीन दशमलव जीरो पाँच गुणित दस की घात ऋण सात रेडियन, ठीक है, ये पूरा आंसर आ जाएगा विभेदन की सीमा का। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, मानव चिकित्सा में प्रयुक्त होने वाले दो विद्युत चुंबकीय तरंगों के नाम लिखिए। इन दो तरंगों में से किसकी आवृत्ति अधिक होती है वो भी बताना है, और बी है, इसी में ए और बी दो पॉइंट है। निम्नलिखित तरंग दैर्ध्य विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम के किन क्षेत्रों में पड़ती है? पहला वन म्यू माइक्रोन, छः हजार पाँच सौ तिरसठ एंगस्ट्रॉम, आठ सौ बीस एंगस्ट्रॉम और वन एंगस्ट्रॉम, इसमें चार ऑप्शन है, ठीक है। चलिए देखते हैं ए और बी दोनों के आंसर कैसे हम करेंगे। चलिए ए और बी दो पॉइंट में है, क्वेश्चन नंबर फोर, इसका सॉल्यूशन देखेंगे। सॉल्यूशन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का देखने से पहले जितने भी स्टूडेंट नए हो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, क्योंकि यहाँ पर आपको Cg board के जितने भी असाइनमेंट है उन सभी असाइनमेंट के आंसर इसी चैनल पे मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं और बाकी विषय का असाइनमेंट के आंसर की भी पीडीएफ यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले, दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिए। यदि आपकी कोई वीडियो छूट गई है तो प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट में जाकर आप Cg board November माह के जितने भी असाइनमेंट है उन सभी के आंसर को देख सकते हैं। तो इसमें आपको ऑप्शन दिए गए, तो ए नंबर का होगा रेडियो तरंगे चुंबकीय क्षेत्र के साथ एमआरआई स्कैन में, ये प्रयोग में। और दूसरा एक्सरे, जो एक्सरे होती है उसके हम निकालते हैं, एक्सरे आप जानते होंगे, कुछ भी हमें फ्रैक्चर वगैरह होता है तब भी हम कई बार एक्सरे निकाल कर देखते हैं। और शरीर के आंतरिक अंगों के चित्र लेने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। एक्सरे की जो यहाँ पर रेज होती है कितनी, दस की घात ऋण सोलह हर्ट्ज से दस की घात बीस हर्ट्ज तक इसकी जो होती है रेज होती है ना, आंतरिक जो किरंग तरंगे बोलते हैं हम, ये इसकी हर्ट्ज में होती है।
तो ये हो जाएगा। इसके बाद इसका बी पॉइंट वाला है, तो बी पॉइंट में भी हमें इसके चार क्वेश्चन पूछे, ठीक है। तो पहला वन म्यू दिया गया है, तो वन म्यू कौन सा होता है, अवरक्त तरंगे। फिर छः हज़ार पाँच सौ तिरसठ एंगस्ट्रॉम, तो ये दृश्य तरंगे होती है। फिर 820 एंगस्ट्रॉम, ये पराबैंगनी तरंगे। उसके बाद वन एंगस्ट्रॉम मतलब एक्स तरंगे, ठीक है। ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, चार अंक के लिए है। निम्न बिंदुओं के आधार पर ट्रांसफ़र की, ट्रांसफार्मर की व्याख्या कीजिए। पहला नामांकित रेखा चित्र, फिर उसका कार्य सिद्धांत बताना है, फिर परिणमन का अनुपात सूत्र आपको बताना, परिणमन अनुपात का सूत्र भी बताना, ठीक है। तीन है तो इसमें कार्य सिद्धांत दो अंक का, बाकी यहाँ पर एक एक अंक के लिए, ठीक है। चलिए देखते हैं तीनों को। तो ट्रांसफार्मर में हम जनरली यहाँ पर सबसे पहले चित्र देख लेते हैं, आप चाहे तो ट्रांसफार्मर के प्रकार वगैरह को भी लिख सकते हैं ना। तो सबसे पहले ऊंचाई ट्रांसफर है, क्योंकि इसकी परिभाषा वगैरह नहीं पूछे तो डायरेक्ट हम चित्र पे चले जाते हैं ना। तो सबसे पहले हमारे लिए है प्राथमिक कुंडली वाला यहाँ पर ऊंचाई ट्रांसफर, तो ये चित्र बन जाएगा ऊंचाई ट्रांसफार्मर के लिए, किस प्रकार से इसमें प्राथमिक कुंडली और द्वितीय कुंडली को बताया गया है ना। तो ये पूरा चित्र आप इसमें बना लोगे, किसके लिए बनेगा ये चित्र, ये ऊंचाई ट्रांसफार्मर के लिए बन जाएगा। प्राथमिक कुंडली है और द्वितीय कुंडली। इसके बाद इसका ही दूसरा प्रकार जो होता है वो है, सिर्फ चित्र बनाइएगा क्योंकि आपको सिर्फ चित्र पूछा है ना। तो यहाँ पर आपका चित्र हो जाएगा अपचाई ट्रांसफर के लिए, ठीक है। अपचाई ट्रांसफर ये होता है, तो ये भी चित्र, इसमें पहले प्राथमिक कुंडली और द्वितीय कुंडली कुछ इस प्रकार से लगी हुई होती है, थोड़ा सा अंतर होता है दोनों में, ठीक है। ये हो जाएगा। तो दोनों ट्रांसफर का चित्र बनाएंगे क्योंकि केवल नामांकित चित्र पूछा गया तो ये चित्र हो जाएगा। उसके बाद कार्य सिद्धांत है, तो उसकी कार्यविधि या कार्य सिद्धांत क्या होता है, जब प्राथमिक कुंडली के सिरों के बीच प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगाया जाता है तब उसमें प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित हो जाती है ना। प्रत्यावर्ती धारा क्या होती है, प्रवाहित होने लगती है। द्वितीय कुंडली उसी क्रोड पर लिपटी रहती है जिससे द्वितीय कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने लगता है तथा द्वितीय कुंडली में से प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित होने लगती है। ये इसका सिद्धांत है। इसमें कुछ इस प्रकार से ऊंचाई और अपचाई ट्रांसफर में क्या प्रक्रिया होती है वो भी दी गई, जैसे प्राथमिक कुंडली इस प्रकार से और द्वितीय कुंडली कुछ इस प्रकार से। आकार दिख रहा है आपको, सेम अंतर पता चल रहा है। इसमें प्राथमिक कुंडली का आकार छोटा, इसमें द्वितीय कुंडली का आकार बड़ा है, दोनों में ये अंतर है ना, ऊंचाई और अपचाई में। तो ये दिख रहा है आपको। तो उपरोक्त चित्र में आपको क्या दिख रहा है कि माना प्राथमिक और द्वितीय कुंडलियों में फेरों की संख्या क्रमशः एनपी और एनएस है, ये दी गई है। तो ये कार्यविधि और कार्य सिद्धांत हो जाएगा जो इसमें परिवर्तन होता है। ये नामन की चित्र भी देख लिया हमने, अपचाई और ऊंचाई ट्रांसफार्मर के। इसके अलावा इसका परिणमन अनुपात का सूत्र हम देखते हैं, वो होता है ई पी अपॉन ई एस और is equal to N P upon N S. यही ट्रांसफार्मर का क्या होता है, परिणमन का सूत्र, यही सूत्र जो है ट्रांसफर फार्मर सूत्र कहलाता है, ठीक है, ट्रांसफार्मर का सूत्र कहलाता है। तो E P upon E S बराबर से N S upon N P, इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, E P upon E P N S upon N S बराबर से आर, जहां पर आर क्या है, आर को परिणमन अनुपात कहते हैं।
तो आज के इस वीडियो में हमने क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का असाइनमेंट देखा जो कि नवंबर माह का था। बाकी विषयों के असाइनमेंट के आंसर आपको डिस्क्रिप्शन की लिंक में मिल जाएंगे या प्लेलिस्ट में भी आज जाकर आप वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी विषयों के असाइनमेंट के आंसर भी अवेलेबल है। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे ना चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दे वीडियो को, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। तो मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching.